दोस्तों, सर्दियों के मौसम में लहसुन का काफ़ी इस्तेमाल सभी के घरों में किया जाता है। लहसुन की तासीर काफ़ी गर्म होती है और लहसुन को जो बोने का समय होता है वो 15 अक्टूबर से 30 नवंबर के बीच का सबसे अच्छा टाइम माना गया है। और लहसुन की फ़सल बोने से लेकर हार्वेस्ट होने तक में सात से आठ महीने का समय लेती है। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी कि मात्र तीन दिनों में किस तरीके से आप लहसुन को जर्मिनेट कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, वैसे तो लहसुन हम सभी के घरों में रहता है क्योंकि रोज़ ही इस्तेमाल होता है। तो लहसुन को उगाने के लिए आप घर से सबसे अच्छे जो बल्ब यानी कि मजबूत लहसुन है उनके पीस को ले लीजिए। और अगर आपके पास लहसुन घर में नहीं है और आप बोना चाहते हैं तो आप लहसुन बाज़ार से भी ला सकते हैं। लेकिन जब आप बाज़ार से ख़रीदें तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि मोटी कलियों वाले लहसुन को ही ख़रीद कर घर लाएँ। अब दोस्तों, आपके पास जो भी लहसुन है और जितनी भी मात्रा में आप बोना चाहते हैं तो उन लहसुन को सभी एक एक करके कलियों को अलग कर लें। और ऐसा करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि हर लहसुन में सारी कलियाँ एक समान यानी कि मोटी नहीं होती हैं। और मोटी कलियाँ जो होती हैं, जब उनको बोया जाता है तो उनसे पौधे जो नए निकलते हैं वो काफ़ी हेल्दी होते हैं। तो पतली कलियों को आप अलग कर दीजिए और मोटी कलियों को आप निकाल कर एक तरफ कर लीजिए। तो दोस्तों, अगर इन कलियों को आप डायरेक्ट मिट्टी में बोते हैं तो कम से कम सात से आठ दिन जर्मिनेट होने में लग जाएँगे। लेकिन अगर इस तरीके से आप बोते हैं तो मात्र तीन दिनों में आपके सभी लहसुन पूरी तरीके से जर्मिनेट हो जाएँगे और आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट भी मिलेगा। तो उसको करने के लिए आपने जो मोटी कलियों को छांटा है उन कलियों को आप पानी में भी भिगो सकते हैं दो से तीन दिन के लिए। लेकिन दोस्तों, दो से तीन दिन भिगोए रखने पर कलियों के ख़राब होने का डर हो जाता है। तो उसके लिए आप कोई साफ़ रुमाल ले लें जो मोटा हो और उसको अच्छी तरीके से पानी से भिगो लें। और भिगोने के बाद में जो भी आपकी कलियाँ हैं उनको उसमें रख के अच्छी तरीके से फ़ोल्ड कर दें और फ़ोल्ड करने के बाद में कहीं अंधेरी जगह पर उठा के रख दें। और तीन दिन के बाद आप जब उन कलियों को खोलेंगे तो आप देखेंगे कि उनमें जर्मिनेशन स्टार्ट हो गया है, साथ में नीचे से उसमें रूट्स भी आने लगी हैं। बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि कपड़े में हमेशा नमी को बनाकर रखना है। तो दोस्तों, आप सामने जो देख रहे हैं ये मात्र बहत्तर घंटे का रिजल्ट है और बहत्तर घंटे बाद में सारी की सारी कलियाँ जर्मिनेट हो गई हैं, साथ में नीचे से इसमें रूट्स भी आ गई हैं। और अब इनको जब हम मिट्टी में लगाएंगे तो सात से आठ दिनों के अंदर ही इनमें पत्तियाँ बन जाएंगी और वो पत्तियाँ हमें हार्वेस्ट करने को भी मिलने लगेंगी।
चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि इसके लिए हमको मिट्टी किस तरीके से तैयार करनी है। तो लहसुन के लिए हमेशा भुरभुरी मिट्टी बनाई जाती है, क्योंकि लहसुन की गांठ को बढ़ने के लिए भुरभुरी मिट्टी की काफ़ी ज़रूरत होती है। तो उसके लिए आप 40 परसेंट बगीचे की मिट्टी ले लें और 40 परसेंट आप उसमें वर्मी कंपोस्ट खाद या गोबर की अच्छी सड़ी हुई खाद को मिला लें और 10 परसेंट आप उसमें बालू को ज़रूर मिला लें। अगर आपके पास बालू नहीं है तो फिर आप बगीचे की जो सूखी पत्तियाँ होती हैं उसको पाउडर नुमा बनाकर इस मिट्टी में मिला दें। तो इसको भी मिलाने से मिट्टी काफ़ी भुरभुरी हो जाती है। बचा जो आपके पास 10 परसेंट है उसमें आप नीम खली पाउडर, राख, हल्दी पाउडर या फिर नी, नीम के जो सूखे पत्ते होते हैं उनका पाउडर बनाकर किसी एक चीज़ को डाल दें, जिससे कि मिट्टी में किसी तरीके के कीड़े वगैरह या फिर फंगस ना लगने पाए। अब सभी चीज़ों को आपस में मिला लें और इस तैयार मिट्टी को आप जिसमें भी लहसुन बो रहे हैं उसमें भर लें। तो दोस्तों, इसके लिए बहुत गहरे गमले की ज़रूरत नहीं पड़ती है। छः इंच गहराई वाले गमले या ग्रो बैग में लहसुन बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। तो दोस्तों, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मिट्टी को जब भरना है तो बहुत दबा कर नहीं भरना है, क्योंकि अगर बहुत दबा कर इसको आप भरेंगे तो मिट्टी टाइट हो जाएगी और लहसुन का बल्ब अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाएगा। तो मिट्टी को हल्के ही हाथों से भरना है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि इन कलियों को इस तैयार मिट्टी में किस तरीके से लगाना है। तो दोस्तों, आराम से धीरे-धीरे करके कलियों को मिट्टी में होल बनाकर लगाते जाएं। लगाने के लिए जो इसका नुकीला सिरा है वो मिट्टी के ऊपर रहेगा और जो नीचे वाला रूट्स वाला भाग है वो मिट्टी में रहेगा। और दो कलियों के बीच में सात से आठ सेंटीमीटर की दूरी को ज़रूर बनाकर रखें, जिससे कि बल्ब को ग्रोथ करने के लिए स्पेस मिल सके। इस तरीके से दोस्तों सभी कलियों को जिस भी चीज़ में आप लगा रहे हैं उसमें लगा दें और लगाने के बाद में फिर हल्के हाथों से धीरे-धीरे करके ऊपर से पानी डाल दें। और पानी डालने के बाद में अब आप गमले या ग्रो बैग को उठाकर ऐसी जगह पर रख दें जहां पर पूरी देर की इनको धूप मिलती रहे। हर दो दिन के अंतर पर आप इसमें बराबर नमी बनाए रखें। तो दोस्तों, इस तरीके से आप देखेंगे कि अगले दो से तीन दिनों में ही आपके इन कलियां जर्मिनेट होकर और पौधे का रूप ले लेंगी। तो दोस्तों, इस तरीके से बहुत आसानी से और मात्र तीन दिनों में आप भी ऑर्गेनिक लहसुन को अपने किचन गार्डन में उगा सकते हैं। अगले वीडियो में मैं इसका अपडेट आपको दिखाऊंगी और उम्मीद करती हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करिएगा। मिलती हूँ किसी अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों, हैप्पी गार्डनिंग।